हमीरपुर में 22-25 जून तक होने वाले हिमाचल की प्रतम ऑलम्पिक खेलों का शुबारम ऑलम्पिक एस्चोशेशन अध्यक्ष अन्राग्ठा को करेंगे और इन खेलों में पूरे प्रदेश भर से खिलाडी प्रतिबा दिखाएंगे तो खिलाडियों का प्रोसाहन करने के ल उन्होंने कहा कि ऑलम्पिक खेलों के लिए तैयारे लगभग पूरी कर ली गई हैं अतरी ने बताये कि 22 जून को हमीरपुर में ऑलम्पिक टार्च पहुंचेगी जिसका भव विस्वागत किया जाएगा उन्होंने कहा कि ऑलम्पिक टार्च को रिशीव करने के लिए 2000 पहुंचेगी उसको लेकर हमीरपुर अलम्पिक संग के साथ साथ अन्या खेल संगठन समाजिक संगठन पूरी तैयारियों में जुटे हैं पूरे प्रदेश में जहां लगभग पचास हजार युवा चात्र चात्राएं इस अलम्पिक टार्च रन का हिस्सा बनेंगी वही हमीरपुर में लगभग दो हजार से अधिक युवा अलम्पिक टार्च को रिसीब करने के लिए यहां मौजूद रहेंगे 22 तारी को जहां टार्च यहां पहुंचेगी वहीं उसी दिन हिमांचल अलम्पिक खेलों का यहां शुभारंब शिरनलाग ठाकुर जी जो अलम्प शिद्ध करने के लिए संगर्श करेंगे वहीं पूर्में जिन खिलाडियों ने राश्टि अंतराश्टिय स्तर पर हिमांचल का नाम रोशन किया है अपने जिले का नाम रोशन किया है वो भी इस इन खेलों में हिस्साल भाग लेकर युवाओं को प्रोचाहित करेंगे और जहां अलम्पिक एसोशेशन का उदेश्य युवाओं को खिलाडियों को अपनी प्रतिभाह दिखाने के लिए मंच प्रदान करना है वहीं सदभाबना का एक संदेश प्रदेश के अंदर देना युवाओं को सकरात्मक गतिविदियों में अधिक से अधिक सहभागिता सु अधिक शेतर के उनका भी अवार व्यक्त करता हूं और आशा व्यक्त करता हूं कि इस इन खेलों का इन इस अलम्पिक टॉर्च जो मैंने कहा कि इसका उदेश्य इस उदेश्य की पूरती के लिए खेले हो रही है इसका एक अच्छा संदेश युवाओं के साथ साथ पूरे पूरे देश में जाएगा और एक सकरात्मक महौल पूरे इन खेलों को लेकर बनेगा जिस तरह हमारा जो प्रोत्साहन गीत इन खेलों का है जिसमें कई बॉली बूड की हस्तियों ने जिनका एक अपना नाम पूरे रास्ट के अंदर फिल्मिक शेतर में है वो प्रोत्साहि प्रयास हिमान्चर प्रदेश अलम्पिक संग का और संबानिया ध्यक्षिर अन्राग ठाकुर जी का है जब पहली बार इस स्थर पर ऐसा प्रयास हो रहा है कि जिसको और अधिक से अधिक आम जन्मानस के बीच में पहुंचाने के लिए युवाओं की सहवागिता सुनिश् करने के लिए जहां फिल्मी जो हस्तियां हैं इसका हिस्सा बनने जा रही हैं वहीं अंतराष्टिय स्थर के खिलाडी भी इसमें भाग लेंगे